आज मैं आप लोगों के लिए मैट्विक फिदिक्स चेप्टर नमबर थी प्रॉब्लम नमबर 3.7 सॉल्फ कर रहा हूं कुशन में से कह रहे हैं कह रहे हैं दा व्लॉसिटी ऑफ आम मोटर साइकल इंक्रीज बाइन एक्सलिशन एक मोटर साइकल की व्लॉसिटी इंक्रीज हो हम गाड़े में अख्रियर्शन फोया तो हमारी स्पूड भण यह बिया और इक्सलिशन कितना हो है तो initial velocity मालूम करें तो हमसे इस data में क्या कहा हूँ है हम data मनाते हैं सबसे वहले हमें question में कहा हूँ है 3.7 के initial velocity मालूम करनी है हमें Question मार, acceleration दिये हूँ हमें कितना 2 meter per second square time दिये हूँ हमें कितना 5 seconds बच्चे confused होते हैं इस वाली velocity में कहा रहा है तो देखें पहले गाड़ी यहां जब इसकी बोलने है velocity increase हो जाती है हो जाती है 20 meter per second यानि पहले कुछ और थी बढ़के 20 meter per second हो गई तो जो बढ़के बाद में velocity जो वो कौन सी velocity होती है final तो यह हमाँ पास है final velocity जो के 20 meter per second ती हुई हमाँ तो अब हमें क्या मालूम करना है initial velocity मालूम करना है फिर हम first equation of motion का स्टमाल करेंगे VF is equal to VI plus 80 और VF minus VI sorry हमें VI निकालना है तो हम VI के लिए रेंच करेंगे तो VF minus 80 is equal to VI हो जाएगा VF हमाँ पास कितना है 20 minus acceleration कितना है 2 time कितना है 10 sorry 10 तो यह हो जाएगा हमाँ पास 20 minus 20 is equal to VI और एक सेकेंड हमाँ पास time कितना था 5 था sorry 2 5 था 10 तो 20 minus 10 10 is equal to VI तो इस तना हमाँ पास initial velocity कितनी आगए 10 meter per second तो जैसे के सवाल में करावा था कि velocity increase हो जी है तो आप दे सकते हैं पहले 10 meter per second थी और बाद में वह 20 meter per second थी तो 10 meter per second velocity हमाँ इनकिरीज होई जब हमने 2 meter per second 10 square का acceleration प्रोडियूस किया उमीदे कोशन आप लोग को समझ आया होगा इसमें कोई भी प्राब्लम आप लोगों से comment में बे शब पूस सकते हैं तेंकियू सोमच अल्हाफसू